समझा आपने? जब अधिकार ज़्यादा होता है ना अंकार भी ज़्यादा होता है आप नहीं समझते मैं एक बात साब बताता हूँ Muslim League के जो नेता थे सुलेमान सेट जी उनका इंतकाल के बार असदुद्दीन वोवईसी साब का कोशिश यह है के He wants to project himself as the face of Indian Muslim community और कुछत तक वो सफल हुए है शिवा है इसके मैं नहीं समझता कि उसका कोई एजंडा है उसका कोई दूसरा एजंडा नहीं है वो Indian Muslim face का एक शकल बनना चाहता है उसमें कोशिश कर रहे हमारा बाई है हमारा पार्टी है हमको नास है मुत्यदा अंधर प्रिदेश में भी एक पार्टी को बचाया रखने वाला शिपाई है वो भी समझा आपने हम जो भी बोलते बराबर बोलते डटकर बोलते उल्टो पल्टा नहीं बोलते किसको सपोर्ट करना चाहिए वो खुद लड़ रहे है बिहार में गाया भई पांच से सीट मिला उनको महरास्टर में लड़ा दो चार सीट मिला हमारा बाई अगर देश में कोई चमक रहा है तो आज चमक ने दो क्या गलती है इसमें क्या नुक्सान है भई तेलंगाना का बेटा है वो चार जगा अपना नाम रोश्यान कार रहा दो करने दो आपको कोई अड़ चने साथ टैक्स जीवाली वट इस रांग वंद शाथ हम यंदिकला का गोल्माल गोविंदम भई इपड़ यह निमी देनलका नरेंदर मोड़ निद्रलेशन बुंदेल करने दरिदेने इपड़ गनावाड़ अधन नरेंदर मोड़ीक्टी अई देनलनेंचे वाला कावर्नमेंटे उननेदगाने यह चेयले यह नदुको उने एलक्ष्यन रांग ने क्वेट्टा प्राजेक्ट अधिर केन बेथ्वा प्राजेक्ट इप्ड़ गुर्थ्टको चुनादे यह निकला स्टांट गादा अधि खन पड़त्त अलेदा